राम मंदिर पर शिप सेना प्रमो कुदब ठाकरे की टिपनी पर बीजेपी के नेताओं ने तीखी परतिकरिया देते हुए उनकी जमकर निंदा की है पता दे की बीजेपी सांसद रविशंकर परसाद ने सोंबार को कहा मैं बस इतना कहना चाहूँगा कि ये पूरा गटबंदन जो पियम मोदी के खिलाफ है वो बोट के लिए किसी भी हद तक जा सकता है रविशंकर परसाद ने कहा मैं भगवान राम से प्रात्ना करना चाहूँगा कि उन्हें कुछ सद बुद्धी दे ये एक शर्मनाक और अश्योबने टिपनी है हम इसकी निंदा करते हैं दरसल एक रिपोर्ट के अनुसार महरास्टर के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने रविवार को जल गाउं में एक जलन सवा के दोरान ये टिपनी की थी बता दें कि उद्धव ठाकरे ने कहा कि आने वाले दिनों में राम मंदिर का उद्गाटन होगा समभावना है कि उद्गाटन के लिए देशवर से कई हिंदूों को बुलाया जाएगा और सामारो खतम होने के बाद लोगों के लोटने पर वो गोधरा कांड जैसा कुछ कर सकते हैं दरसल राम मंदिर का उद्गाटन जन्वरी 2024 में होने की समभावना है केंद्र मंत्री अनुराक ठाकुर ने भी इस बयान के बाद उद्दव ठाकरे पर निशाना साधा उन्होंने कहा कि बाला साहिब ने आज क्या सोचा होगा और सत्ता के लालच में उद्दव ठाकरे आज क्या कर रहे हैं अनुराग ठाकरे ने कहा कि कुछ लोग सत्ता के लालच में अपनी विचारदारा बूल गए हैं जब सनातन धर्म के बारे में इतनी सारी बाते की गई तो राहुल गांदी और उद्दब ठाकरे ने एक शब्द भी नहीं कहा। बतादे कि गुजरात के गोदरा स्टेशन पर 27 फरवरी 2002 को सावरवत्ती एक्सप्रिस से अयोध्या से लौट रहे कार सेवकों पर हमला किया गया था रेल के डिपो में आग लगा दी गई थी जिसमें कार सेवक सवार थे इस गटना में कई लोगों की मौत हो गई थी जिसके पूरे रज में दंगे पाला को ठेते अब ऐसे में महाराश्र के उद्दव ठाकरे के इस बयान के बाद ये देखना होगा कि बीज़ेपी इस पर अपना अब क्या एक्शन लेती है खेर दोस्तों दफ ठाकरेक इस बयान को लेकर आपको क्या लगता है अमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं